तो नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल कोईन ओल इस गोल्ड में तो दोस्तों अभी तक आप ले चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए वो बैल नोच्विकेशन ओन कर लें ताकि आने वाली वीडियो की जानकारी आपको सबसे पहले मिले और दोस्तों वीडियो को जादा से यादा शेयर कीजिए जिन कोईनों के बारे मैं आपको बताता हूँ अगर ये कोईन आपके पास है तो बहुत अच्छी बात है अगर आपके पास नहीं है तो क्या पता आपके रिष्टेदारों के पास हो आपके यार दोस्तों के पास हो इसलिए ये वीडियो उनको भी शेयर कीजिए उनको भी पता लगना चाहिए कि कोईन क्या वैल्यू रखता है क्योंकि दोस्तो आजकल मार्किट में कुछ ऐसे लोग बैठे हैं जो आप लोगों के महंगे कोईन सस्ते दामों पे ले रहे हैं और दोस्तो बहुत ही जल्द अब 2024 की बुक आने वाली है नोच्मिकेशन आगई है 2024 की बुक की तो इसलिए मैं आपको अभी से ही कीमते बता रहा हूँ कौन कौन से कोईन महंगे होंगे मेरी वीडियो आपको एंड तक देखना बहुत ज़्यादा जरूरी है तभी आपको पता लगेगा मैं कौन से मिंट के सिक्केगी क्या वैल्यू बता रहा हूँ और कौन से एर का वो सिक्का होता है जो आपका बिख सकता है आप में से बहुत से लोग वीडियो मेरी आदी देखते हैं और आदी निकाल निकाल के देख लेते हैं लेकिन वो वो सिक्का नहीं होता जो मैं वीडियो में बताता हूँ उसका मेंट भी अलग होता है और इयर भी अलग होता है इसलिए मैं कहता हूँ वीडियो ज़्यादा बड़ी नहीं होती 8-9 मिनेट की मेरी वीडियो होती है आप वो 8-9 मिनेट अपने थोड़े निकाल दीजिए और वीडियो को पूरा end तक देखिए आपको वीडियो में ही पता लग जाएगा कि मैं कौन से कोईन की क्या value बता रहा हूं अगर आपको उसके बाद भी मुझसे कुछ पूछना है वर्टसप पे तो दोस्तो उसके बाद आपको फिर चैनल की मेंबर्शिप लेनी पड़ती है चैनल की मेंबर्शिप 299 रुपे की है एक महीने की जिसमें मैं आपको 30-35 कोईन के बारों में knowledge देता हूं कोई भी आपको information चीओ अपने note के बारे में हैं और पूछते रहता है कि सर यह कौन सा हमें अपने collection में add करना है और कौन सा rare की category में आता है तो दोस्तो मैं ने सोचा क्यों ना इस पर एक वीडियो बना दी जाए मैं पहले भी 50 पैसे के कोईनों पर वीडियो बनाई है लेकिन आप में से बहुत सारे लोगों के पास इस तरीके के 50 पैसे बहुत सारे हैं कई लोगों के पास तो दोस्तो कच्टे भर भर के पैसे रखे हैं यह वाले 50 पैसे कई पुराने लोग होते हैं जो पहले जमा करते थे 50 पैसे तो उनको इन 50 पैसों में वो 50 पैसे जूढ़ना बहुत ज़्यादा जरूरी है जो मैं आज आज आपको वीडियो में दिखाऊंगा दोस्तों कई 50 पैसे कीमत तो 15-15,000 रुपे है आप में से बहुत साई लोगों को नहीं पता कि कौन से एर का और कौन से मिंट का सिक्का आपको 10-15,000 रुपे दिला सकता है आज यही आपको बताऊंगा वीडियो में तो वीडियो आप पूरा एंड तक देखना अगर वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर नए जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और दोस्तो तो 1984 से लेकर 1990 तक मैटल इनका पोपर निकल है वेट इनका 5 गराम है साइज इनका 24 mm है शेप इसकी राउंड है दोस्तो यह आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं यह है 1986 का 50 पैसे का सिक्का दोस्तो मैं स्रीफ और स्रीफ रेर कैटेगरी के 50 पैसे के बारे में बताऊंगा आप अच्छे से या तो pen copy पे कहीं लिख लीजिए या आप वीडियो दुबारा देखना अगर आपको समझना है तो वीडियो दुबारा देखना मैं कौन से year का और कौन से mint के 50 पैसे के बारे में आज आपको बता रहा हूं उसकी वो ही value होगी जो मैं आपको वीडियो में भी जाएंगे तो आपको आपके सिक्के की value पता होगी आपको कोई पागल नहीं बना पाएगा अगर वो सिक्का मुझे बेचना चाहते हैं तो आप मुझे WhatsApp पे भेज दीजिए मैं वो सिक्का देख लूँगा आपका तो हम बात करेंगे 1986 के Bombay Mint के सिक्के की यह दो मिंटों की बात करें तो very fine to UNC कीमत बताओंगो दोस्तों में आपको very fine कंजिशन में इसके आपको मिल जाएंगे 3000 रुपे 1986 के 50 पैसे के और extra fine कंजिशन में आपको मिल जाएंगे इसके 4000 रुपे Bombay Mint का सिक्का है यह 50 पैसे का और UNC कंजिशन में दोस्तों UNC कंजिशन में इस सिक्के की क चली आती है 7 से 8000 रुपे 1986 के Bombay Mint के सिक्के की यह आप अच्छे से सुन लिजे मैं Bombay Mint के सिक्के की बात कर रहा हूं मैं कलकता Mint के बात नहीं कर रहा हूं मैं स्रीफ और स्रीफ Bombay Mint के सिक्के की बात कर रहा हूं जो 1986 में बना था दोस्तों वीडियो में बने रहना मैं आपको पचास पैसे का एक ऐसा सिक्का दिखाऊंगा जो आपको 15,000 से लेकर 20,000 रुपे दे सकता है वो कौन से मिंट का सिक्का होगा और कौन से एर का होगा वो आपको वीडियो में पता लगेगा अब बात करते हैं 1989 के 50 पैसे के बारे में 1989 के ये 50 पैसे हैं ये 3 मिंटों से बनाए गए थे ये आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं बॉंबे कलकत्ता और हैदराबाद इसमें दोस्तों हैदराबाद मिंट का 1989 का हैदराबाद मिंट का रेर की कैटेगरी में आता है यह आप अच्छे से देख लिजिए यहाँ पर year लिखा है 1989 आप अच्छे से देखिए और अच्छे सुनिए इसमें स्रीफ और स्रीफ हैदराबाद mint rare की कैटेगरी में आता है 1989 का यह सिक्का है 50 पैसे का हैदराबाद mint अब इसकी कीमत की बात करे verified condition में आपको मिलेंगे 1500 रुपे 1989 के हैदराबाद mint के और extra fine condition में आपको मिलेंगे इसके 2500 रुपे एक सिक्के के यह rare की कैटेगरी का सिक्का है यह आप देख लिजिए और UNC condition UNC तो आप जानते ही है चमचमाता हुआ सिक्का होता है कोई दाग दब्बा नी होता कोई निशान नी होता हैदराबाद mint का 1989 का UNC condition में आपको इसके मिल जाएंगे 4000 रुपे एक सिक्के के 50 पैसे का सिक्का है 4000 रुपे आपको दे सकता है है हैदराबाद mint का दोस्तो अब बात करते हैं उस सिक्के की जो आपको 10,000 से लेकर 15,000 रुपे कोई कोई तो दोस्तो उसके 20-20,000 रुपे भी मांग रहा है उस सिक्के के क्योंकि वो extremely rare कैटेगिरी का सिक्का है यह है 1988 का 50 पैसे का सिक्का यह आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे है 1988 का 50 पैसे का सिक्का यह चार मिंटों से बना गया था बंबे, कलकत्ता, हैदराबाद और नोईडा इसमें स्रीफ और स्रीफ नोईडा मिंट का सिक्का 1988 का यह आप देख लीजिए यहाँ पे आपको round dot mint mark देखने को मिलेगा एकदम गोर्ल है देखिए यह dot mint mark अच्छे से arrow के माद्यम से देख लीजिए यह नोईडा मिंट का सिक्का है दोस्तो 1988 का नोईडा मिंट यह आता है extremely rare की कैटेगरी में इसकी कीमत है दोस्तो बहुत ज़्यादा अगर यह verified condition में भी आपके पास यह सिक्का है नोईडा का तो आपको verified condition में भी इस सिक्के के 5000 रूपे मिल सकते हैं 1988 का नोईडा मिंट का सिक्का है verified condition में 5000 रूपे आपको मिल सकते हैं अब बात करते हैं इस सिक्के की extra fine condition में क्या value है दोस्तो इसके आपको मिल जाएंगे 8000 रूपे से लेकर 9000 रूपे 1988 के नोईडा मिंट के सिक्केगी स्रीफोर्शिफ एक ही मिंट इसमें आता है दोस्तों रियर की कैटेगरी में 1988 में अगर इसकी कीमत की बात करें UNC कंजिशन में एकदम चमचमाता हुआ जिस पे कोई दाग धबा ना हो जिस पे कोई भी निशान ना हो नोईडा मिंट का ये सिक्का है 1988 का 50 पैसे कोपर निकल का तो इसके आपको मिल सकते हैं 15,000 रुपे UNC कंजिशन में एक सिक्के के दोस्तों क्योंकि ये extremely rare कैटेगरी का सिक्का है जो काफी कम लोगों के पास है काफी कम लोगों को देखने को मिलता है ये सिक्का अगर आपके पास बहुत सारे 50 पैसे के ऐसे सिक्के हैं तो उनमें ये 3 सिक्के तलाश कर लीजिए जो मैंने आज आपको बताएं 1986 का बॉंबे मिंट का 1989 का हैदरबाद मिंट का और 1988 का नोईडा मिंट का ये 3 सिक्के दोस्तों आपको हजारों रुपे देख सकते हैं मैंने इसकी कीमत आपको बता दी है तीनों मिंट के सिक्के की मैंने आपको कीमत बता दी और ये ही कीमत आपको मिलेगी अगर आपके शेर में कहीं पेर भी एक्जिविशन लगती है तो आपको कीमत पता होना बहुत ज़्यादा जरूरी है अपने सिक्कों की क्योंकि आपको लोग पागल बना देते हैं आपको पता ही नहीं होता कि आपका कौन सा सिक्का rare है और कौन सा normal है तेरी वीडियो के माध्यम से आपको अच्छे से पता लग जाता है कि आपको कौन से सिक्के की क्या value मिल सकती है तो ऐसे ही जानकारी के लिए आप अगर मेरे चैनल की membership लेना चाते हैं तो 299 की membership है जिसमें मैं आपको 30 coin के बारे में information दूँगा एक महिने में क्योंकि काफी लोगों को mint और year के बारे में कुछ चीज़े समझ नहीं आती तो आप मुझसे WhatsApp पे पूछ सकते हैं दोस्तों वीडियो अच्छी लगी लाइक कर देना चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना मैं आपके लिए रोज ऐसी knowledgeable और interesting वीडियो लाता रहता हूँ तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जय हिंद